गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। आज की हमारी कक्षा है हिंदी व्याकरण। और हिंदी व्याकरण में हमारा पाठ जो था भाषा और व्याकरण, उसका अगला बिंदु है व्याकरण। तो आज हम व्याकरण के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। तो बच्चों, हमारा जो बिंदु है व्याकरण, तो इस अध्याय में हमने पढ़ा था भाषा किसे कहते हैं, भाषा के कितने रूप होते हैं, लिपि किसे कहते हैं, तो इसके बारे में हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था। तो आज हमारा आज हमारा टॉपिक है व्याकरण, ठीक है। प्रत्येक भाषा को शुद्ध लिखने, शुद्ध पढ़ने तथा शुद्ध बोलने के कुछ नियम होते हैं। ये जिस पुस्तक में संग्रहित होते हैं उसे व्याकरण कहते हैं। तो जो प्रत्येक भाषा होती है, तो प्रत्येक भाषा के को लिखने के लिए कुछ नियम होते हैं, ठीक है। और ये जिस पुस्तक में संग्रहित, तो संग्रहित का मतलब होता है इकट्ठा होते हैं, एकत्रित होते हैं, उसे व्याकरण कहते हैं। जैसे नियम तो सबके अपने अपने नियम होते हैं, जैसे ट्रैफिक हमारे यातायात के नियम होते हैं, ठीक है, हमारे स्कूल के नियम होते हैं, हमारे घर में कुछ नियम होते हैं जिनके अनुसार हम चलते हैं। तो इसी प्रकार भाषा के भी कुछ नियम होते हैं जिसके अनुसार हम क्या करते हैं, शुद्ध रूप से लिखना, पढ़ना और बोलना सीखते हैं। जैसे मोना गेंद को खेल रही है, ठीक है, तो मोना गेंद को खेल रही है, यह यह वाक्य अशुद्ध है, ठीक है। मोना गेंद को, मोना गेंद को नहीं खेल रही है, मोना क्या कर रही है, गेंद से खेल रही है। तो प्यारे बच्चों, अब प्रश्न आता है कि व्याकरण किसे कहते हैं, ठीक है। भाषा को शुद्ध रूप से बोलने, लिखने तथा पढ़ने के नियम सिखाने वाला शास्त्र व्याकरण कहलाता है। भाषा को शुद्ध रूप से बोलना, लिखना और पढ़ना हम जिससे सीखते हैं उसे क्या कहते हैं, हम उसे व्याकरण कहते हैं, ठीक है। व्याकरण के अंग। प्यारे बच्चों, अगले है इसमें व्याकरण के अंग। तो व्याकरण के अंग कितने होते हैं? तो व्याकरण के मुख्यतः तीन अंग होते हैं, ठीक है। नंबर एक होता है वर्ण विचार, नंबर दो होता है शब्द विचार और नंबर तीन होता है वाक्य विचार। तो अब हम आते हैं नंबर एक वर्ण विचार। तो वर्ण विचार किसे कहते हैं? मुख से निकलने वाली छोटी छोटी ध्वनियों के संकेतों या चिन्हों को वर्ण या अक्षर कहते हैं, ठीक है। हमारे मुख से निकलते जो छोटी छोटी ध्वनियाँ निकलती हैं, अ, आ, का का गा गा, तो इनको हम क्या कहते हैं, वर्ण विचार कहते हैं, ठीक है। तो वर्ण क्या होता है, सिंगल एक, जैसे आ, ये एक वर्ण है, ठीक है, आ, तो इसे हम वर्ण कहते हैं। अगला है शब्द विचार। दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। जैसे हर्ष हो गया, अदिति हो गया, ताजमहल हो गया, लंदन हो गया, सनी हो गया आदि, ठीक है। दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक समूह, सार्थक का मतलब होता है जिसका कोई कोई ना कोई अर्थ होता है। जैसे हर्ष हो गया, तो हर्ष क्या है, किसी बच्चे का, किसी लड़के का नाम है। अदिति, अदिति जैसे किसी लड़की का नाम है। ताजमहल हो गया, ताजमहल किसी बिल्डिंग का नाम है, ठीक है। और लंदन, लंदन किसी शहर का नाम है। तो दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं, ठीक है। दो या दो से अधिक हो सकता है, ठीक है।
नंबर तीन आता है वाक्य विचार। तो वाक्य विचार किसे कहते हैं? शब्दों का वह सार्थक तथा क्रमबद्ध समूह जिसका कोई अर्थ हो वाक्य कहलाता है, ठीक है। शब्दों का कोई सार्थक एवं क्रमबद्ध, ठीक है, सार्थक भी होना चाहिए और क्रमबद्ध भी होना चाहिए, ठीक है। तो उसे क्या कहते हैं? वाक्य विचार। तो अब बच्चों अगले अध्याय में हम पढ़ेंगे सार्थक और निरर्थक शब्द, ठीक है। सार्थक शब्द किसे कहते हैं और निरर्थक किसे कहते हैं, ठीक है। तो सार्थक का मतलब होता है जिसका कोई ना कोई अर्थ होता है, ठीक है, और निरर्थक का मतलब होता है निरर्थक में से जिसका कोई अर्थ न हो। तो इसी प्रकार शब्दों का वह शब्दों का वह सार्थक एवं क्रमबद्ध समूह जिसका कोई अर्थ हो वाक्य कहलाता है। जैसे मैं स्कूल जा रहा हूँ, सार्थक ने आम खरीदे, तो ये क्या है? सार्थक शब्द है, ठीक है, ये सार्थक समूह है, ठीक है। अगर हम मैं यहाँ पे बोल दूँ कि जा रहा हूँ, जा रहा हूँ मैं स्कूल, ठीक है, तो ये सार्थक, ये क्रमबद्ध समूह नहीं, ठीक है, और ना सार्थक शब्द बनेगा इसका। तो बच्चों हमारा ये पहला अध्याय यहीं पे ख़त्म होता है और हम अब हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। अब अभ्यास में आता है बहुविकल्पीय प्रश्न, ठीक है। हमारी राष्ट्रभाषा है, तो हमारी राष्ट्रभाषा कौन सी है? पंजाबी है, गुजराती है या हिंदी है? इन तीनों में से जो भी जो भी जो भी होगा आपको उसमें सही का निशान लगाना है। अगला आता है इसमें व्याकरण के अंग। व्याकरण के कितने अंग होते हैं? दो अंग, तीन या चार। इन तीनों में जो सही होगा उसमें आप सही का निशान लगाएँगे। अगला है इसमें अंग्रेजी भाषा की लिपि है, तो अंग्रेजी भाषा की जो भी लिपि है, देवनागरी है, रोमन है या गुरुमुखी है, इन तीनों में से आपने सही निशान लगाना है, ठीक है। अगला प्रश्न है इसमें निम्नलिखित प्रश्नों के मौखिक उत्तर दीजिए। तो इसको आप पुस्तिका में, उत्तर पुस्तिका में नहीं करेंगे, ये केवल आपके लिए वैसे संसार में किसकी आवाज़ सबसे स्पष्ट है? तो सबसे स्पष्ट आवाज़ मनुष्य की है, ठीक है। अपने मन के भावों को प्रकट करने के लिए हम किस, कितने रूप अपनाते हैं? तो अपने मन के भावों को हम या तो लिखित रूप में करते हैं, सांकेतिक रूप से कर सकते हैं और मौखिक रूप से भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है इसका, भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? तो भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं को मान्यता प्राप्त है, पिछले वीडियो में आप, वीडियो में आपको बताया था। अगला इसमें उर्दू भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो उर्दू भाषा फारसी लिपि में लिखी जाती है। अब अगला प्रश्न है रिक्त स्थान भरिए। तो इसमें आप आपने पढ़ा था तो आप ध्यान से पढ़ सकते हैं और देख भर सकते हैं। बोलना तथा सुनना भाषा का रूप कहलाता है। तो बोलना सुनना भाषा का कौन सा रूप है? मौखिक रूप है, उसको आप लिखेंगे। हिंदी भाषा की लिपि है, तो हिंदी भाषा की कौन सी लिपि है? देवनागरी लिपि है, रोमन लिपि है, फारसी है, इसको आप लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं? तो दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं।
व्याकरण हमें भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान करा ज्ञान कराता है, ठीक है। अगला इसमें ध्वनि से शब्द बनते हैं और शब्दों से वाक्य बनते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, सही कथन पर सही का, गलत पर गलत का निशान लगाइए। संसार के सभी प्राणी लिखकर अपने भावों को या विचारों को एक दूसरे तक पहुंचाते हैं, तो संसार के सभी प्राणी नहीं पहुंचाते, तो इसमें गलत का निशान लगेगा, ठीक है। मौखिक भाषा में अपने विचारों को लिखकर व्यक्त किया जाता है, गलत। अगला है, भारतीय संविधान में 22 भाषाओं को मान्यता मिली है, सही है। अगला है, वर्णों को लिखने की विधि लिपि कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, इसमें आता है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पिछले आपने पिछले वीडियो में लिखा था आपने भाषा किसे कहते हैं, भाषा के कितने रूप होते हैं, लिपि किसे कहते हैं, ठीक है। तो आज आप करेंगे व्याकरण किसे कहते हैं, व्याकरण के कितने अंग होते हैं, भारत में बोली जाने वाली आठ भाषाओं के नाम लिखिए। इन प्रश्नों को आप अपनी उत्तर पुस्तिका में करेंगे।